Accounting no problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ RT Teleprime की इस वीडियो सिरीज के आज के अध्याय में हम आपको बताएंगे Teleprime में सामान यानि सिंपल यूनिट्स बनाना इसके पहले वाले दो वीडियोस में आपने Stock Groups बनाना, उन्हें Alter करना और Delete करना सीखा था आज हम बताने जा रहे हैं Units के बारे में वैसे तो हमें Stock Groups के बाद Stock Items बनाना थे पर Stock Item बनाते समय, Stock Item में मापने की जो इकाई होती है, वो उसमें जोडना होती है तब ही हम उस Stock Item का ठीक से Record रख पाते हैं और यही कारण है कि हम आपको Stock Items के पहले Units बनाना सिखा रहे हैं जब हम कोई व्यापार करते हैं तो उसमें माल यानि Goods के क्रे और विक्रे का काम किया जाता है इस क्रे विक्रे के लिए हमें उस माल को नापना तोलना या गिनना होता है और इस तरह के काम के लिए जिन इकाईयों का उप्योग करते हैं उन्हें Units of Measure कहते हैं जैसे कि शकर तोलने के लिए किलोग्राम, दूद नापने के लिए लीटर, कपड़ा नापने के लिए मीटर होता है अब सवाल ये है कि हम Electric और Electronic आइटम्स का व्यापार कर रहे हैं तो इनके लिए क्या इकाईयों होगी इनके लिए हम Numbers का उप्योग करेंगे Numbers की तरह ही मान लीजिए हमारा कोई आइटम पीस में होता है तो हमारी इकाई पीसेज हो जाती है यहां हम आपको Quantity Codes की एक लिस्ट दिखा रहे हैं और इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका PDF भी दे रहे हैं इसकी सहयता से आप अपने व्यापार की जरूरत के हिसाब से अपनी काई का नेने कर सकते हैं अभी हम Gateway of Tally पर हैं इसके पहले हम Masters के अंतरगत Create और Chart of Accounts की सहयता से Legers और Stock Groups बनाना सीख चुके हैं आई अब देखते हैं कि Units कैसे बनाई जाती हैं Masters Heading के अंतरगत Create के लिए C प्रेस करें और यहां Inventory Masters में Unit को सिलेक करें देखें Unit Creation विंडो आ गई है यहां दो तरगी Units बनाई जा सकती हैं Simple Unit और Compound Unit इन दोनों के अलावा Alternate Unit का भी उप्योग किया जाता है इस वीडियो में हम Simple यानी सामने Units पर काम कर रहे हैं Compound Unit और Alternate Unit के बारे में हम Intermediate Level में बताएंगे यहां Type में Simple लिखा हुआ दिखाई पढ़ रहा है और उसके नीचे Symbol लिखा हुआ दिखाई दे रहा है Symbol के सामने जो Unit बनाना हो उसका Short Form टाइप करना होता है हम Numbers के लिए Unit बनाना चाहा रहे हैं इसलिए उसका Short Form NOS यहां Type कर रहे है Enter Press करें और यहां Formal Name के आगे जो Unit बनाई जा रही है उसका पूरा नाम Type करना होगा हम यहां Numbers टाइप कर रहे हैं अब Enter Press करेंगे देखिए हमारा करसर Number of Decimal Places के आगे आ गया है यहां 0 लिखा है आएए से समझ लेते हैं कभी-कभी हमें व्यापार में वस्तूओं को इस प्रकार भी तोलना या मापना होता है जैसे 1 किलो 250 ग्राम शक्कर या 2 मीटर और 25 संटी मीटर का पड़ा इत्यादी अब मान लीजे हम किलो ग्राम की यूनिट बना रहे हैं तो हमें Number of Decimal Places के आगे 3 लिखना होगा और यदि मीटर की यूनिट बना रहे हैं तो 2 लिखना होगा चुँकि हम Electronic Items में डील कर रहे हैं जो कि अपने आप में पूरी वस्तू है जिसे हम 1, 2, 3 या किसे भी पूरे अंक में ही गिन सकते हैं यानि हम ये तो नहीं कह सकते कि 1.5 टीवी देना ये तो पूरना अंक ही रहेगा मतलब हमें Numbers के आगे दशमलव में कोई संख्या नहीं चाहिए इसलिए हम Number of Decimal Places के आगे 0 ही रहने दे रहे हैं और एंटर प्रेस करके इस विंडो को Accept कर रहे हैं अब यदि आपको कोई और यूनिट बनाना है तो बना सकते हैं हमें कोई यूनिट नहीं बनाना इसलिए हम वापस Gateway of Tele पर चलते हैं अब यदि आप अपनी बनाई हुई किसी यूनिट में कोई Alteration करना चाहते हैं या उसे Delete करना चाहते हैं तो ये काम आप Alter और Chart of Accounts की साहता से कर सकते हैं उसकी Process वही है जो हमने आपको इसके पहले वाली वीडियो में बताई थी पर एक बात का ध्यान रखें यदि आपने किसी यूनिट को लेकर कोई Transactions कर लिये होंगे तो उस यूनिट में Alteration तो संभव है पर आप उसे Delete नहीं कर पाएंगे इस वीडियो में आपने Units के बारे में जाना आगे के वीडियो में हम आपको Stock Items जो Stock Maintain करने के लिए सबसे ज़रूरी है उसके सभी Options Create, Alter आदि को समझाएंगे साथ ही ये भी बताएंगे कि यदि किसी Stock Item को Delete करना है तो वो कैसे कर सकते हैं